दोस्तों नमस्कार। haryana भारतीय जनता पार्टी को चुनावी सीजन में नया अध्यक्ष मिल गया है, जिसका लंबे समय से इंतजार था कि haryana bjp का अध्यक्ष कौन हो। और लंबा समय मान लें कि कम से कम फरवरी से इंतजार था कि haryana bjp का अध्यक्ष कौन होगा, वो तलाश पूरी हो गई है। और वो तलाश पूरी हुई है राई के विधायक, सोनीपत जिले के राई के विधायक mohan lal badoli के रूप में। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि इस नई नियुक्ति से भी जो mohan lal badoli Haryana BJP के प्रदेश अध्यक्ष बने हैं, इसके बाद से एक बात फिर से साफ हो गई है कि haryana के अंदर मनोहर जलवा पूरी तरह से कायम है। इस घोषणा के बाद mohan lal badoli के haryana भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद एक बात तो तय हो गई कि पूर्व haryana के पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान में मोदी सरकार के वजीर, मोदी के पावर मिनिस्टर मनोहर लाल की haryana में पावर, haryana में जलवा, haryana में उनका जो रुतबा पूरी तरह से बरकरार है। अब आप इसे कुछ यूं समझें कि नायब सिंह सैनी haryana भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बने थे पिछले साल। haryana भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष नायब सिंह सैनी बने थे ओम प्रकाश धनखड़ के स्थान पर। ओम प्रकाश धनखड़ haryana bjp के प्रदेश अध्यक्ष हुआ करते थे और मनोहर लाल haryana के मुख्यमंत्री। भले ही वो गलबैयां कितनी करते थे, लेकिन चाहे वो मीडिया की सुर्खियां हो और चाहे राजनीतिक लोग, सब जानते थे कि मनोहर लाल और धनखड़ के बीच 36 का आंकड़ा था। धनखड़ सोच बनाए हुए थे haryana का मुख्यमंत्री बनने की, लेकिन धीरे-धीरे उनकी प्रदेश अध्यक्ष की कुर्सी भी कब उनके नीचे से खिसक गई उनको पता ही नहीं चला। और इस प्रकार वो रुखसत हो गए थे haryana से धनखड़ साहब और बन गए थे राष्ट्रीय सचिव। बाद में मनोहर लाल जी की रुखसती हुई, haryana के मुख्यमंत्री का पद खाली हुआ और उनको मुख्यमंत्री के पद से हटा करके बना दिया गया अब सेंटर का मिनिस्टर। बाद में उनको मुख्यमंत्री पद से हटा के लोकसभा का टिकट मिला और चुनाव लड़े, करनाल से चुनाव जीते। 11 मार्च को अचानक से मनोहर लाल का इस्तीफा हुआ था और 11 मार्च को इस्तीफा होने के बाद में 11 मार्च की देर शाम को ही नायब सिंह सैनी बन गए थे haryana के मुख्यमंत्री। और मार्च से लेकर अब जून तक, यानी कि लगभग 4 महीने तक दोनों पद, haryana का मुख्यमंत्री भी, और haryana के मुख्यमंत्री के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष भी। ये दोनों पद नायब सिंह सैनी के पास थे। जिस दिन नायब सिंह सैनी मुख्यमंत्री बने थे तभी से चर्चाएं शुरू हो गई थी कि अब नया प्रदेश अध्यक्ष कोई भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा। कई नाम चले थे। सबसे पहले तो नाम चला था करनाल के जो निवर्तमान पूर्व सांसद थे संजय भाटिया, उनका भी नाम आया। उसके बाद में कई नाम चले, कभी कैप्टन अभिमन्यु का, कभी ये हुआ कि धनखड़ साहब को वापसी जिम्मेदारी मिल जाएगी, कभी हुआ नहीं जी नहीं ब्राह्मण चेहरा कोई सामने आएगा, फिर हुआ नहीं किसी दलित चेहरे को बनाया जाएगा, कृष्ण लाल पंवार या कृष्ण बेदी, ये कोई हो सकते हैं। तमाम नाम चले। लेकिन आज जो हुआ, जिसके अंदर की जो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री हैं अरुण सिंह, उन्होंने चिट्ठी जारी की। ये चिट्ठी जारी की और चिट्ठी में उसमें जयप्रकाश नड्डा जी ने, उस चिट्ठी के अंदर जगत प्रकाश नड्डा जी जो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, मोदी सरकार के जो वजीर हैं, केंद्र सरकार के मंत्री, उन्होंने घोषणा कर दी कि अब haryana का भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष mohan lal badoli होंगे। मैंने आपसे कहा कि मनोहर इच्छा है ये, मनोहर जलवा है ये, और मनोहर के चहेते हैं mohan lal badoli. अब आपको बताते हैं कैसे है वो सब। mohan lal badoli को 2014 और 2019 में विधानसभा का चुनाव का टिकट मिला। उन्नीस सौ नवासी में, उन्नीस सौ नवासी के दौरान मनोहर लाल के सानिध्य में mohan lal badoli राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में शामिल हुए थे और वहीं से ही उनकी नज़दीकियां मनोहर लाल से बननी शुरू हो गई। 2019 में चुनाव उनको राई से टिकट दिया गया और mohan lal badoli राई से चुनाव जीत गए। mohan lal badoli धनखड़ साहब के साथ में भी और बाद में नायब सिंह सैनी के साथ भी प्रदेश महामंत्री के तौर पर कार्य करते रहे। भारतीय जनता पार्टी के अंदर जितना महत्वपूर्ण पद और वैसे भी संगठन की दृष्टि से जितना महत्वपूर्ण पद प्रदेश अध्यक्ष का होता है या अध्यक्ष का होता है, उतना ही महत्वपूर्ण पद प्रदेश महामंत्री यानी कि महामंत्री का होता है। तो mohan lal badoli महामंत्री के तौर पर काम करते रहे, पहले तो धनखड़ साहब के साथ में और उसके बाद में उन्होंने काम किया नायब सिंह सैनी के साथ में। mohan lal badoli को haryana सरकार का वजीर, haryana सरकार में मनोहर कैबिनेट में मंत्री बनाने की चर्चाएं भी खूब चली। गाय बगाए यदा कदा उनके नाम की चर्चा होती थी कि mohan lal badoli को मंत्री बनाया जा रहा है। एक बार तो बताया जाता है कि mohan lal badoli को बुला लिया गया, डिपार्टमेंट तक फिक्स हो गया, लेकिन कोई कारण रहा होगा जिससे कि मनोहर लाल उनको मंत्री नहीं बना पाए। मनोहर लाल मंत्री ना उनको नहीं बना पाए mohan lal badoli को। और mohan lal badoli के बारे में कहा जाता है कि वो मनोहर लाल की कोर टीम का हिस्सा रहे हैं। नायब सिंह सैनी के साथ भी उनके उतने ही मधुर रिश्ते हैं। और अगर आप मान करके चलें तो मनोहर छाया नायब सैनी के अंदर है तो मनोहर छाया ही mohan lal badoli में भी है। और mohan lal badoli के भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद जो मैंने आपको बताया कि एक तो ये हो गया कि मनोहर जलवा, और दूसरी बात ये हुई कि ब्राह्मण मतदाताओं को साधने की जो भारतीय जनता पार्टी की प्लानिंग थी, क्योंकि जो पिछला चुनाव गया, पिछला चुनाव जो हुआ लोकसभा का 2024 का चुनाव, उस लोकसभा चुनाव में ब्राह्मण मतदाता कहीं छिटकते दिखे थे भारतीय जनता पार्टी से haryana के अंदर भी। और ब्राह्मण मतदाताओं को साधने के लिए आप मान लें कि सीधे सीधे ब्राह्मण चेहरे पर दाव खेल दिया भारतीय जनता पार्टी ने। अब अगर माने तो BJP ने कितना जो कास्ट फैक्टर है, जातिगत समीकरण है, कैसे कैसे साधा है उसको। आप देखें तो haryana के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी, बीसीए यानी कि ओबीसी, haryana में ओबीसी कहा जाता है। haryana bjp के प्रदेश अध्यक्ष अब बन गए मोहनलाल बडौली ब्राह्मण। haryana bjp के प्रदेश प्रभारी सतीश पूनिया राजस्थान से आते हैं जाट। haryana से जो मंत्री बने Manohar Lal, powerful cabinet minister, power minister और शहरी आवास मंत्रालय उनके पास, दोनों डिपार्टमेंट बहुत बड़े हैं, पावरफुल हैं। पंजाबी राव इंद्रजीत सिंह, यदुवंशी अहीर, कृष्णपाल गुजर, उनके नेतृत्व में गुजर समाज, यानी कि तमाम समाजों को साधने की कोशिश। और उससे पहले देखें अगर तो सुभाष बराला राज्यसभा के मेंबर जाट, उससे साथ देखें तो फिर दलितों में कृष्णलाल पवार राज्यसभा के सदस्य, मतलब कि तमाम जातिगण समीकरण साधने की बात चली। और अब आपको बताएं कि मोहनलाल बडौली जो मैं आपको बता रहा था, मनोहर लाल के कितने नजदीक और मनोहर लाल उनके लिए कहां कहां तक क्या क्या किया। चुनाव मैंने आपको बताया है कि टिकट मिला और चुनाव जीते, चुनाव लड़े, चुनाव लड़े, चुनाव जीते, 2019 का 14 का हार गए। हालांकि मार्जिन तो कम था, लगभग छब्बीस सत्ताईस सौ वोट से ही जीत पाए थे राई विधानसभा से। उसके बाद देखें तो मोहनलाल बडौली को फिर भारतीय जनता पार्टी में संगठन में प्रदेश महामंत्री जैसा पद मिला। फिर उसके बाद में चलें तो अब लोकसभा चुनाव में सोनीपत से मोहनलाल बडौली को टिकट दिया गया, सोनीपत लोकसभा से। मोहनलाल बडौली चुनाव तो हार गए बाईस हजार वोट के आसपास, लेकिन हालांकि चुनाव में उन्होंने अपना काम भी बाखूबी करके दिखाया। लेकिन इस सबके पीछे एक बात और आती है कि रमेश कौशिक जो दो बार के वहां के सांसद थे, उनका टिकट काट करके और मोहनलाल बडौली को आगे बढ़ाने का काम आप इसमें भी मान सकते हैं कि मनोहर भूमिका महत्वपूर्ण थी। और अब, अब उनको haryana भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष आज घोषित कर दिया गया। चुनावी समय चुनावी बिगुल बजने ही वाला है और चुनाव के अंदर प्रदेश अध्यक्ष की भूमिका बहुत बड़ी रहती है। आप माने तो मनोहर लाल ने एक तरह से अपने सारी गोटियां haryana के अंदर एक बार फिर से फिट कर ली।
वैसे आपको क्या लगता है mohan lal badoli Haryana भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष के रूप में कितने सफल साबित हो सकते हैं? क्योंकि संगठन का तो उनको तजुर्बा है ही, प्रदेश महामंत्री के रूप में संगठन का तजुर्बा पूरा लिया है, तो प्रदेश अध्यक्ष को वो कितनी कुशलता से चला पाएंगे? और सबसे महत्वपूर्ण बात कि संगठन और सरकार की जब टोली मिल जाती है तो नायब सिंह सैनी और mohan lal badoli का आपस का जो रिश्ते हैं वो भी बहुत मधुर हैं। तो इन सब का BJP को कितना फायदा मिल सकता है, कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं और जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।